इन भीगे हुए चनों से आज हम करने वाले हैं चने की बुआई। तो चलिए video स्टार्ट करती हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक और नए video में। तो यहाँ पर मैंने टूटा हुआ टप ले लिया है, ये टूट गया है और बेकार ही है तो इसको अभी कुछ दिन चल जाएगा, इसलिए इसमें हम इसका यूज़ करेंगे बुआई के लिए। तो इसमें मैंने वही मेरी प्रोसेस है, इसमें होल कर लिए होल करने के बाद ढेर सारा सूखा पेपर है और कुछ पत्तियाँ वगैरह भी हैं, उसको भी मैंने इसमें डाल लिया है और साथ ही ये अपने ही पेड़ों से जो मिलती हैं सूखी पत्तियाँ, उनको भी मैं इसमें अच्छे से फैला दूँगी और यह इसका अच्छे से बॉटम में डालकर बिछा देंगे तो ये इसका एक अच्छा बेस बन बेस बन करके तैयार हो जाएगा और यह हल्का भी रहेगा साथ में, जिससे कि जब हम इसमें बुआई करेंगे तो उसकी रूट्स आराम से इसमें बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये सब करने के बाद मैंने इन चनों को एक रात पहले ही भिगो लिया था। भिगोने के बाद इसको अच्छे से मैंने तैयार किया है बुआई के लिए। तो देखिए, जब मैंने टब में पेपर वगैरह बिछा लिए तो अब मैंने इसमें कंपोस्ट की हुई मिट्टी तैयार की थी, उसे सुखा करके अच्छा कंपोस्ट करके मैंने तैयार मिट्टी को इसके ऊपर एक लेयर बनाकर अच्छे से बिछा दिया है और इसको अच्छे से ढक देंगे। मिट्टी मेरी भुरभुरी है, प्रोसेस वही है, हमेशा मिट्टी का साठ परसेंट रेशियो लेना है, बीस परसेंट हमको रेत लेना है और बीस परसेंट ही हमको यहाँ पर कोई भी कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट या आप जो भी खाद लेना चाहें वह ले सकते हैं और यह अच्छे से मिट्टी बन कर के तैयार हो जाती है। तो बस मैंने यहाँ पर थोड़ी सी मिट्टी को गीला कर लिया है शुरू शुरू में, क्योंकि जब हम चने की बुआई करेंगे तो चना इसमें अच्छे से बैठ जाए, ना कि इधर उधर पानी डालने की वजह से बह ना जाए। इसलिए इसको हल्का सा गीला करने के बाद मैं यहाँ पर चना डालना स्टार्ट कर दूँगी। तो जितना आपको अपनी क्वांटिटी के हिसाब से चना लेना है उसको इसमें अच्छे से आप फैला सकते हैं। तो मैंने इसमें इस तरह से फैला दिया है और चने की मात्रा ज़्यादा है तो उसको मैं दोबारा से फिर किसी गमले में उगा लूँगी, लेकिन अभी तक इसमें जितने हो हो जाएँ उतने ही मैं इसमें डाल, डालूँगी। इसमें ज़्यादा मात्रा नहीं रखूँगी क्योंकि ज़्यादा घना भी हो जाता है तो वो भी इतना अच्छा प्रोसेस नहीं कर पाता है, इसलिए जितना हो सकेगा उतना ही मैं इसमें डालने की कोशिश करूँगी और बाकी जो बचेगा उसको एक साइड रख दूँगी। तो बस ये इस तरह से हमें फैलाना है और कोशिश ये है कि मैंने इसको थोड़ा थोड़ा सा चने को दबा दिया है। दबाने से क्या होगा, ये एक अपनी जगह निश्चित कर लेगा और अंकुरित होने में बहुत ही शीघ्रता से अंकुरित हो जाएगा क्योंकि ये गड्ढे के रूप में अंदर की तरफ बैठ जाएगा। तो इस तरह से मैंने हल्के हाथ से इसको हल्का हल्का सा दबा दिया है और दबाने के बाद इसमें मैं एक दो जगह जहाँ रह गई है वहाँ मैं इस तरह से और लगा दूँगी और इसको अच्छे से लगाने के बाद इस पर मिट्टी की लेयर डालना स्टार्ट कर देंगे। मिट्टी की लेयर हल्की सी लेयर डालेंगे मिट्टी की यहाँ पर और इसको हल्का अच्छे से मिट्टी की लेयर डालने के बाद चने की जो हमने बुआई की है, उस चने को हम अच्छे से ढाँक देंगे। ढाँकने का प्रोसेस यही रहता है कि जब चना अच्छे से मिट्टी से कवर हो जाएगा तो ये जल्दी से उगने की प्रोसेस इसकी चालू हो जाएगी और ये दो से तीन दिन में ही अंकुरित होकर बाहर निकलने लगेगा। क्योंकि अधिकतर आमतौर पर जब भी हम चने को नॉर्मल खाने के लिए भी भिगोते हैं तो वो दूसरे दिन अंकुरित होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक वैसे ही ये मिट्टी की संपर्क में आते ही एक से दो दिन में ये उगना स्टार्ट हो जाएगा और इसकी प्रोसेस चालू हो जाएगी उगने की। तो ये सब अच्छे से कवर करने के बाद मैं इसको हल्के से हाथ से इसमें पानी डालना स्टार्ट कर दूँगी। ये अच्छे से भीग जाएगा और इसमें मैं ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी क्योंकि मेरा चना भीगा हुआ है तो इसलिए इसमें ज़्यादा नमी होने के खास कारण फंगस का भी डर रहेगा। तो देखिए, ये चार से पाँच या छः दिन का video है, डेट मैंने एक्चुअली लिख नहीं पाई, लेकिन ये अच्छे से अंकुरित होना स्टार्ट हो गए हैं। उसके बाद ये पंद्रह से बीस दिन का या महीने भर का video हो सकता है, तो उसमें इसकी ये प्रोसेस है। आपको यह video कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा।